karwachauth पर ये उपाय करें, पति की उम्र लंबी होगी और तरक्की मिलेगी। चैनल को कीजिएगा बेल बटन के साथ सब्सक्राइब ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। करवा चौथ पर यह उपाय जरूर करें, पति की उम्र लंबी होगी और मिलेगी तरक्की। आज हम बात करेंगे एक ऐसे पर्व के बारे में जो ना केवल प्रेम और संपन्न का प्रतीक है, बल्कि ये दाम्पत्य जीवन में विश्वास और मजबूती भी लाता है। करवा चौथ पर पहले महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र और सुख समृद्धि की कामना के लिए व्रत रखती हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि करवा चौथ के दिन कुछ खास उपाय करने से आपके और आपके जीवन साथी के बीच संबंध और भी अच्छे हो सकते हैं। आज हम इन उपायों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। पहला आ गया सिंदूर का सही प्रयोग। करवा चौथ के दिन सुबह स्नान करने के बाद पार्वती जी की प्रतिमा को सिंदूर चढ़ाएं और उनके चरणों में चावल रखें। इसके बाद इस सिंदूर को अपने पति के नाम से अपने मांग में भरें। ऐसा करने से आपके पति के साथ आपका संबंध और भी मजबूत होता है और आपके रिश्ते में हमेशा सुहाग बना रहता है। माना जाता है कि पार्वती जी के आशीर्वाद से पति की लंबी उम्र और दाम्पत्य जीवन में सुख शांति बनी रहती है। दूसरा उपाय आ गया स्नान के बाद नए कपड़े पहनना। करवा चौथ के दिन पति पत्नी के रिश्ते में ताजगी और ऊर्जा लाने के लिए यह उपाय भी कारगर माना जाता है। व्रत के दिन स्नान करने के बाद आप नए या साफ सुथरे कपड़े पहने और अपने पति के लिए भी व्रत के दिन स्नान करने के बाद आप नए या साफ सुथरे कपड़े पहनने के साथ साथ इस छोटे से उपाय के साथ अपने रिश्ते के सकारात्मक और प्रेम की वृद्धि होती है। तीसरा उपाय आ चुका है करवा चौथ पर मीठा पकवान बनाकर चंद्रमा को अर्पित करना। करवा चौथ के दिन मीठा पकवान जैसे खीर, हलवा या मिठाई बनाकर चंद्रमा को अर्पित करना बहुत शुभ माना जाता है। मीठा पकवान दाम्पत्य जीवन में मधुरता और प्रेम बढ़ाने के लिए किया जाता है। जब आप चंद्रमा को अर्घ देती हैं तो इस मीठे पकवान को चंद्रमा को अर्पित करें और फिर इसे अपने पति और परिवार के साथ मिलकर ग्रहण करें। मीठा पकवान अर्पित करने से आपके जीवन में मिठास और समृद्धि का संचार होता है। आ गया है अगला चौथा उपाय, करवा चौथ पर गंगा जल का प्रयोग। गंगा जल को हिंदू धर्म में अत्यधिक पवित्र माना जाता है। करवा चौथ के दिन गंगा जल का प्रयोग विशेष रूप से लाभकारी होता है। इस दिन पूजा के समय पार्वती जी और शिव जी को गंगा जल अर्पित करें। गंगा जल का प्रयोग आपके जीवन में शांति, शुद्धता और समृद्धि लाता है। पूजा के बाद गंगा जल की कुछ बूंदें अपने घर के हर कोने में छिड़कें। ऐसा करने से आपके घर से नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होती है और सकारात्मकता का प्रवेश होता है। गंगा जल आपके दाम्पत्य जीवन में भी शुद्धता लाता है और रिश्ते में किसी भी प्रकार की समस्याओं को दूर करता है। साथ ही गंगा जल को अपने माथे पर लगाएं और अपने रिश्ते में प्रेम और संपन्न की प्रार्थना करें। पांचवा उपाय आ गया सात बार धागा बांधना। करवा चौथ के दिन एक लाल या पीला धागा लेकर उसे सात बार अपने पति के नाम से बांधें। यह धागा किसी पीपल के पेड़ या तुलसी के पौधे पर बांधना चाहिए।
माना जाता है कि ऐसा करने से पति पत्नी के बीच आने वाले किसी भी प्रकार के विवाद या मनमुटाव को दूर करने में मदद मिलती है। इस उपाय से आपके रिश्ते में संपर्क और प्रेम बढ़ता है। छठा उपाय, karwachauth की कथा सुनना। karwachauth के दिन व्रत करने के साथ साथ इस पर्व से जुड़ी पौराणिक कथा सुनना अत्यंत आवश्यक है। इस कथा को सुनने से मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है और दाम्पत्य जीवन में संतुलन बना रहता है। अगर आप अपने पति के साथ मिलकर इस कथा को सुनेंगी तो आप दोनों के बीच समझ और सहयोग बढ़ेगा। कथा में देवी करवा के संपन्न और दृढ़ निश्चय की कथा को सुनकर पति पत्नी के रिश्ते को मजबूती मिलती है। आ गया है अगला सातवां उपाय, करवा का दान। karwachauth के दिन करवा यानी कि मिट्टी का पात्र का विशेष महत्व होता है। इसे न केवल व्रत के दौरान पूजा में प्रयोग किया जाता है बल्कि इसका दान भी किया जाता है। आप कड़वा में मिठाई, फल और अनाज भरकर किसी जरूरतमंद महिला को दान करें। इससे आपके और आपके पति के जीवन में सुख समृद्धि आती है और रिश्ते में स्थिरता बनी रहती है। आठवें उपाय में गौ माता की पूजा। karwachauth के दिन गौ माता की पूजा करने में भी विशेष रूप से लाभकारी माना गया है। अगर आपके पास गौ माता की सेवा का अवसर हो तो उन्हें रोटी और गुड़ खिलाएं। इससे न केवल आपके जीवन साथी की उम्र बढ़ती है बल्कि आपके दाम्पत्य जीवन में भी समृद्धि आती है। गौ माता को समर्पित किया गया भोजन पति पत्नी के बीच प्रेम और शांति को बनाए रखने में सहायक होता है। नौवां उपाय आ गया है karwachauth के दिन लाल धागे का उपाय। लाल धागा को हिंदू धर्म में शक्ति और प्रेम का प्रतीक माना गया है और इस रंग का विवाह और सुहाग से भी गहरा संबंध है। karwachauth के दिन एक लाल धागा लेकर इसे अपनी कलाई पर बांधें। इस धागे को बांधते समय शिव जी से और पार्वती जी का ध्यान करें और उनसे अपने पति के साथ सुखद और मजबूत रिश्ते की प्रार्थना करें। इस लाल धागे को पति पत्नी के बीच प्रेम और सुरक्षा का प्रतीक माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि लाल धागा आपके रिश्ते में किसी भी प्रकार की नकारात्मकता या बुरी तरह से बचाता है। आप चाहे तो इस धागे को अपने पति की कलाई पर भी बांध सकती हैं, जिससे आपका रिश्ता और भी मजबूत और सुरक्षित रहेगा। यह एक सरल और प्रभावी उपाय है जो आपके दाम्पत्य जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने में मदद करेगा। दसवां उपाय आ चुका है पीपल के पेड़ की पूजा और जल चढ़ाना। karwachauth के दिन पीपल के पेड़ की विशेष पूजा का महत्व है। यह पेड़ भारतीय सांस्कृतिक और आध्यात्मिक परंपराओं में एक पूजनीय स्थान रखता है। पीपल का पेड़ शिव का प्रतीक माना जाता है और इसकी पूजा करने से आपके दाम्पत्य जीवन में आने वाली परेशानियों का अंत होता है। सुबह स्नान करने के बाद पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जलाएं और जल अर्पित करें। जल अर्पित करते समय यह प्रार्थना करें कि आपके और आपके पति के बीच हमेशा प्रेम और विश्वास बना रहे। ऐसा माना जाता है कि पीपल के पेड़ के नीचे पूजा करने से पति पत्नी के बीच चल रही छोटी छोटी समस्याएं खत्म हो जाती है और उनके रिश्ते में नई ऊर्जा का संचार होता है। आप पीपल के पेड़ की पूजा करते समय उसकी सात परिक्रमा करें, जिससे रिश्ते में स्थिरता आती है और जीवन में सकारात्मक बदलाव लेते हैं।
परिक्रमा करते समय अपने पति के लिए दीर्घायु समृद्धि की कामना करें। माना जाता है कि यह उपाय आपके रिश्ते को बुरी नजर और नकारात्मक शक्तियों से दूर रखता है। ग्यारहवां उपाय, पति पत्नी का एक साथ पूजन। करवा चौथ के दिन पति पत्नी एक साथ मिलकर पूजन करें तो इसका विशेष फल प्राप्त होता है। पूजा के समय पति के मस्तक पर रोली और अक्षत से तिलक करें और उन्हें शुभकामनाएं दें। यह तिलक न केवल शारीरिक ऊर्जा प्रदान करता है बल्कि मानसिक और आध्यात्मिक रूप से भी रिश्ते का सशक्त बनाता है। इस विशेष पूजन में आप दोनों को पार्वती जी और शिव जी की मूर्ति के सामने घी का दीपक जलाकर साथ में पूजा करनी चाहिए। इससे शिव पार्वती की कृपा आपके दाम्पत्य जीवन पर सदैव बनी रहती है, आपके रिश्ते को बुरी नजर और नकारात्मक शक्तियों से दूर रखता है। बारहवां उपाय आ गया, करवा चौथ के दिन पीले कपड़े पहनना। पीला रंग हिंदू धर्म में शुभ और पवित्र माना जाता है। पीला रंग हिंदू धर्म में शुभ और पवित्र तो माना ही जाता है, साथ में यह रंग बृहस्पति से जुड़ा है जो ज्ञान, समृद्धि और सौभाग्य के कारक हैं। करवा चौथ के दिन पीले रंग के कपड़े पहनना अत्यंत शुभ माना जाता है। यह न केवल आपके जीवन में सकारात्मकता लाता है बल्कि आपके पति के साथ आपके रिश्ते को भी और सशक्त बनाता है। पीला रंग पहनकर पूजा करने से आपके जीवन में समृद्धि और खुशहाली आती है। साथ ही यह रंग आपके दाम्पत्य जीवन में प्रेम और सामंजस्य को बढ़ाता है। अगर संभव हो तो करवा चौथ के दिन पूजा के समय अपने पति को भी पीले रंग के वस्त्र पहनाने का सुझाव दें। ऐसा करने से गुरु बृहस्पति की विशेष कृपा आपके रिश्ते पर बनी रहती है और आपके जीवन में आने वाली सभी प्रकार की बाधाएं समाप्त हो जाती हैं। टिप नंबर थर्टीन आ चुकी है, करवा चौथ पर दूध से चंद्रमा का करें अभिषेक। करवा चौथ के दिन चंद्रमा को दूध से अभिषेक करना एक बेहद शुभ उपाय माना जाता है। चंद्रमा को शीतलता और शांति का प्रतीक माना गया और दूध का अभिषेक आपके दाम्पत्य जीवन में सुख और शांति को बढ़ाता है। जब चंद्रमा उदित होता है तब एक साफ पात्र में दूध लेकर उसे चंद्रमा को अर्घ दें। अर्घ देने के साथ साथ भगवान चंद्र से अपने पति की लंबी आयु और स्वस्थ जीवन की प्रार्थना करें। इस उपाय से चंद्रमा की कृपा आपके रिश्ते पर बनी रहती है और जीवन में आने वाले तनाव, विवाद और समस्याएं कम होती हैं। दूध चंद्रमा की शीतलता को दर्शाता है और इसे अर्पित करने से आपके रिश्ते में भी शीतलता और स्थिरता बनी रहती है। यह उपाय न केवल आपके पति के लिए शुभ होता है बल्कि यह आपके पूरे परिवार के लिए भी समृद्धि का प्रतीक है। यह पूजन आपके रिश्ते में एक नया आत्मविश्वास और समझ लाता है। साथ ही आप दोनों एक दूसरे के प्रति समर्पण की भावना से प्रेरित होते हैं। आ चुका है हमारा डिस्क्लेमर। इस वीडियो में निहित किसी भी जानकारी, सामग्री, गणना की सटीकता या विश्वसनीयता की गारंटी नहीं है। विभिन्न माध्यमों, ज्योतिषियों, पंचांगों, प्रवचनों, मान्यताओं, धर्म ग्रंथों से संग्रहित कर ये जानकारियां आप तक पहुंचाई गई है। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। इसके उपयोगकर्ता इसे महज सूचना समझ कर ही लें। इसके अतिरिक्त इसकी किसी भी उपयोग की जिम्मेदारी स्वयं उपयोगकर्ता की ही रहेगी।